हेलो दोस्तों, Bijayclasses में आपका स्वागत है। इस बार मैं आपको किसी भी Photo को ISLAND में कन्वर्ट करने का एक आसान सा तरीका बताने वाला हूँ और मेरे इस स्टेप से आप भी इस तरह के Photo को बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं दिखाता हूँ कि क्या प्रिपरेशन करना पड़ता है या फिर आप रिजल्ट कैसे प्राप्त करेंगे, वो रिजल्ट को चेक कर लेते हैं। तो ये जो फ़ोटोग्राफ है, इस फ़ोटोग्राफ को मैंने इस तरीके का बनाया है। तो ये काफ़ी ब्यूटीफुल ढंग से ISLAND बनता है। देखिए यहाँ पे सी वेव्स काफ़ी प्रॉपर ढंग से यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे जो माउंटेन या फिर जो फॉरेस्ट है या फिर जो सैंड का लुक है वो काफ़ी बढ़िया से प्रेजेंट हुआ है। तो किसी भी Photo के रेजोल्यूशन को हाई करके ये हाई क्वालिटी का आप इमेज इस तरह से बना सकते हैं। अगर Photo की रेजोल्यूशन कम है तो आप उसके रेजोल्यूशन को बढ़ा सकते हैं और उसके बाद फिर इस कमांड को चलाकर इस तरह के रिजल्ट को प्राप्त कर सकते हैं। जैसे मैं एक दूसरी Photo दिखाता हूँ। इस Photo का मैंने बनाया है इस तरह का लुक में। तो Photo कोई भी हो आप उसे आसानी से कन्वर्ट कर पाएंगे इस लुक में। इसके लिए प्रिपरेशन करना पड़ेगा। सबसे पहले क्या करना होगा, मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको तीन फाइलें दिए हैं जिन्हें आपको Photoshop में ऐड करना है। एक ब्रश फाइल मिलेंगी आपको, दूसरा पैटर्न मिलेगा और तीसरा एक्शन मिलेगा। तो उसे ऐड किस प्रकार करेंगे उसे मैं बताता हूँ। तो मैं बाकी फ़ोटोज़ को बंद कर दिया है। अब यहाँ पे सबसे पहले आप विंडोज़ में जाएंगे, ब्रश में जाएंगे और ब्रश में जाने के बाद फिर आप यहाँ पर लोड ब्रश करेंगे। इंपोर्ट ब्रश यहाँ पे मिल गया कमांड। इंपोर्ट ब्रश से जो डिस्क्रिप्शन में फ़ाइल है वहाँ पे ISLAND ब्रश आपको मिलेगा, उसे आप लोड कर लेंगे और ये ब्रश यहाँ पे इस तरह से लोड हो जाएगा। दूसरी चीज़ आपको जो लोड करनी है वो पैटर्न है और उसके लिए आप विंडोज़ में पैटर्न में जाएंगे Photoshop में और यहाँ पे इंपोर्ट पैटर्न करेंगे और सेम लोकेशन जहाँ पे मैंने आपको जो फाइलें दी है उसे ऐड करनी है इस पर। और यहाँ पे देखिए ISLAND का पैटर्न लोड हो चुका है। और जो थर्ड सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका एक्शन। एक्शन को भी हम लोड करेंगे और लोड एक्शन में जाकर ISLAND Photoshop एक्शन को लोड कर लेना है और अब आप आसानी से काम कर पाएंगे। आप यहाँ पे एक लेयर भी खोल लीजिए ताकि आपको पता चले कि प्रोग्रेस क्या हो रहा। जो हमारा बैकग्राउंड इमेज है आप उसके ऊपर एक न्यू लेयर बनाएंगे जिसका नाम होगा एरिया। तो मैं यहाँ पे एरिया टाइप कर देता हूँ और इस एरिया वाला लेयर पे आपको ब्रश ओपन करना है जिसमें आप लेंगे ब्रश जिसमें हार्ड एज नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए एज में। कलर मैं रख लेता हूँ ब्लैक और इस ब्लैक कलर से आप उस पार्ट को कवर करेंगे जिसके ऊपर आपका ISLAND बनाना है। तो मैं इस जगह से इसके फेस को कवर कर लेता हूँ।
और ये मैंने यहाँ पे ब्रश से इस तरह से कवर कर लिया है इस पार्ट को। अब इसके ऊपर मैं एक्शन को सीधा प्ले कर दूंगा, इसके अलावा मुझे कुछ भी नहीं करना है, लेकिन मैं कैनवास को थोड़ा सा बड़ा करना चाहता हूँ। तो मैंने कैनवास को हाइट में और विड्थ में थोड़ा सा बड़ा कर लिया है, जिससे कि हमारा रिजल्ट काफ़ी बढ़िया है, जिसमें सी का जो एरिया है काफ़ी बड़ा हो गया और इसमें यहाँ पे हमारा ISLAND तैयार होगा। तो मैं यहाँ पे इस एरिया वाले लेयर को सेलेक्ट करूँगा। ISLAND के फोल्डर को मैं ओपन करता हूँ एक्शन में, जिसमें Photo पे अप्लाई करना है तो एक्शन फॉर Photo पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे प्ले बटन दबा देंगे। जब आप प्ले बटन दबा दोगे तो ये ऑटोमेटिक इस पर वर्क करना शुरू कर देगा और आपका सारा काम ये मिनटों में आसानी से कर देगा। ये डिपेंड करता है कि आपका सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन क्या है। अगर आपका सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन सही है तो इसे काम करने में काफ़ी कम समय लगेगा। अगर सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन आपका लो है तो इसे काम करने में थोड़ा वक्त लगेगा। पेशेंस रखिए, ये काम बहुत बढ़िया से करता है। बीच में आपको कुछ एरर आएगा तो आप उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये हमारा एक्शन काफ़ी स्मूथली रन कर गया है और ये रिजल्ट हमारा फाइनल आ गया है। इसे मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, काफ़ी प्रॉपर ढंग से इसने इस पे सारी चीज़ों को सेट किया है। इस एक्शन को आप डाउनलोड कर ले हमारे डिस्क्रिप्शन से और आप भी इस प्रकार के चीज़ को आसानी से बना सकते हैं। तो देर किस बात की, हमारे चैनल से जुड़े रहे और इसे सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।